अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएँगे पालक से एकदम हेल्दी और टेस्टी स्नैक की रेसिपी जो खाने में बहुत लाजवाब होता है। इस रेसिपी को बनाकर आप 15 से 20 दिन तक रख सकते हैं, फ्रीज में या डब्बा में किसी में भी भर के रख सकते हैं। तो चलते फटाफट से शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे 300 ग्राम जैसा पालक ले लिया, फ्रेश पालक। तो पालक को अच्छे तरीके से हमने साफ़ करके इसे धो लिया। आप देख सकते हैं खाली हमने पत्ती लिया, डंठल हमें नहीं लेना है, खाली पत्ती का हमें इस्तेमाल करना है। तो अब इसे हम बारीक बारीक कट कर लेते हैं अच्छे से धोने के बाद। तो चलते फटाफट से इसे हम कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बारीक बारीक हमने कट कर लिया है। इसी तरह हमें बारीक बारीक कट करना है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मोटे मोटे कट ना करें। और डंठल तो बिल्कुल ना ले, खाली पत्तियाँ लेना है हमें, तभी आपकी स्नैक अच्छी बनेगी। तो फटाफट से हम सभी पालक को कट कर लेते हैं। इस रेसिपी को बनाकर आप बच्चों को भी दे सकते हो और इसे फ्रिज में रख देंगे। जब भी आपको खाने का मन होगा तब इसे फ्राई करके खा सकते हो। इतना अच्छा रेसिपी होता है, एकदम स्नैक की तरह होता है। आप देख सकते हो हमने बारीक बारीक कट कर लिए हैं। इसी तरह हमें पूरा बारीक बारीक कट करना है। पालक के अंदर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ। इसी के अंदर कुछ मसाले डालेंगे, एक चम्मच Lal mirch powder, एक चम्मच dhniya pawdar, आधी चम्मच haldi powder, आधी चम्मच Kali Mari जीरे का पाउडर, आधी चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच pav bhaji masala. इससे अच्छा टेस्ट आएगा। तो हमने सभी को डाल दिया। दो स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। इसी के अंदर दो चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लावर। आप तो एक कप हम बेसन डाल रहे, अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगा तो थोड़ा सा और डालेंगे, क्योंकि पालक को हम अच्छे से मैश करेंगे तब थोड़ा पानी छूटेगा। दो चम्मच डालेंगे सफ़ेद तल, इससे बहुत अच्छा लगता है। और एक चम्मच से डेढ़ चम्मच जैसा डालेंगे adrak lahsun hari मिर्च दरदरा कुटा हुआ, आप पिसा हुआ पेस्ट भी डाल सकते हो। तो अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो पालक में जब नमक डाल दो तो पालक पानी छोड़ने लगता है, तो उसी पा, पानी से अभी हम इसे मिक्स करेंगे। अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगा तो मैं थोड़ा पानी का इस्तेमाल करूँगी, बट अभी तो पानी का इस्तेमाल नहीं है। बट इसमें पानी काफ़ी ज़्यादा छोड़ दिया, तो आधा कप जैसा और भी हम बेसन ऐड कर दे रहे। बहुत ज़्यादा भी नहीं ऐड करना है बेसन, नहीं तो फिर अच्छा नहीं बनेगा। ये स्नैक palak snake है, एकदम हेल्दी और टेस्टी भी होता है। तो अच्छे से हमने मिक्स कर दिया, आप देख सकते हैं। अब इसमें से थोड़ा हम मीठा बनाएँगे और थोड़ा नमकीन बनाएँगे। तो इस, इसमें से थोड़ा सा हम निकाल लेते हैं नमकीन के लिए और थोड़ा मीठा के लिए हम रख लेते हैं। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा हमने निकाल लिया है। इसी के अंदर हम डालेंगे शक्कर। तो इसमें हम थोड़ा सा अच्छे से पहले सेट कर देते हैं। स्टील के बर्तन में बहुत ज़्यादा बेसन चिपकता है, तो दो चम्मच जैसा हमने शक्कर डाला, एक नींबू का रस डालते हैं, थोड़ा खट्टा मीठा बनाएँगे और नमकीन बहुत अच्छा बनता है। ये खाने में थोड़ा न, स्नैक नम पातड़े का जैसा लगता है। और दो एक चम्मच फिर से हमने बेसन का इस्तेमाल करा, इसलिए कि थोड़ा हमने शक्कर डाला और नींबू तो थोड़ा और भी वो हो जाएगा, पानी छूट जाएगा, इसके लिए इसे थोड़ा कड़क चाहिए हमें।
तो अच्छे से आप देख सकते हो हमने मिक्स कर दिए हैं।
तो अब इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं क्योंकि स्टील के बर्तन में बहुत ज़्यादा चिपकता है इसके लिए। तो हाथ पे थोड़ा सा हमने तेल लगाया और इसमें भी थोड़ा सा तेल लगा दिए और अच्छा से इसे हम सेट कर देते हैं। इस तरह हाथ में हमें लेकर एक सा लंबा सा आकार देना, उसके बाद अच्छे से हम सेट करेंगे। बिस्किट के तरह इसका स्नैक बनाएँगे, यानी जो टोस्ट बटर होता है, इस तरह हम थोड़ा सेट देंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह कर रही हूँ तो इसी तरह हमें करना। आप कोई भी आकार में बना सकते हो।
तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमने आकार दे दे दिए हैं। तो अब चलते हैं, अब इसे हम रख देते हैं और एक हम जालीदार प्लेट लेंगे। अगर आपके पास इडली उबालने वाला बर्तन हो तो आप उसमें भी इसे बॉईल कर सकते हो। तब हम एक काना वाला बर्तन ले लेते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इसी के ऊपर वो जो हम बना कर रखे हैं वो उसी के ऊपर रख देंगे ताकि आसानी से अच्छे से बॉईल हो जाएगा। तो इसके ऊपर इस तरह हम रख देते हैं और हमने यहाँ पे पहले से गैस के ऊपर पानी को गर्म होने के लिए रख दिए थे तो पानी अच्छे तरीके से पूरा गर्म हो चुका है। इसी के ऊपर हम स्टैंड रख दिया, स्टैंड के ऊपर ये हम रख देंगे और ढक्कन से कवर कर देते हैं। पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखेंगे ताकि ऐसा जल्दी से हो जाएगा। तो पाँच से दस मिनट हो चुका है, अब इसे हम छुरी लगा कर देख लेते हैं कच्चा है या पक्का। तो पक चुका है, छुरी में बिल्कुल भी नहीं लग रहा तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। और जो दूसरा हमने नमकीन रखे हैं उसे भी इसी तरह हम फिर से बॉईल कर लेते हैं। आसानी से हो जाता है, अगर बहुत आसान रेसिपी है और खाने में भी बहुत लाजवाब होता है तो फिर से इसे भी हम बॉईल कर लेते हैं। तो दूसरा भी हो चुका है, अब इसे भी हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने देते हैं थोड़ी देर पाँच मिनट तक। उसके बाद हम इसे कट करेंगे। इसमें भी नहीं लग रहा है, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, अच्छे से हो चुका है। तो फटाफट से इसे भी निकाल लेते हैं और गैस को हम पहले बंद कर देते हैं और इसे हम कट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे निकाल के रख दिए है। अभी मीडियम गरम है, ज़्यादा गरम नहीं है, तो इसे अब हम कट कर लेते हैं। तो पहले हम छुरी में थोड़ा सा तेल लगाएँगे ताकि चिपके नहीं, उसके बाद इसे हम कट करेंगे। तो फटाफट से इसे हम कट कर लेते हैं। छुरी में तेल लगाकर कट करिएगा और ना तो चिपकने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छे से हमारा ये बॉईल होगा। फटाफट से इसे हम कट करते हैं। तो अच्छे से हमने कट कर लिया, आप देख सकते हो इतना अच्छा बना। इस तरह आप बनाकर खाएँगे तो आप आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि इतना अच्छा रेसिपी आप पातरा खाना भूल जाएँगे जो अरबी का पत्ते का बनाया जाता है वो खाना भूल जाएँगे। अगर ये हेल्दी और टेस्टी वाला एक बार बनाकर खाएँगे। आप देख सकते हैं इसका आकार डिज़ाइन कितना खूबसूरत सा बनकर तैयार हुआ है। तो चलते हैं फटाफट इससे हम एक बर्तन में रख लेते हैं और गैस के तरफ हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिए हैं। तो इसी के जल्दी फटाफट से हम तल लेते हैं। कितना खूबसूरत सा लग रहा है, इसका कलर भी देख सकते हो। इसी तरह हमें बनाना, आप कोई भी डिज़ाइन का बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो डिज़ाइन का हमने बनाया है वही डिज़ाइन का आप बनाएं। तो तेल में हम डाल देते हैं। अब देख सकते हैं तेल मीडियम गरम हो चुका है तो एक एक करके सभी को हम डाल देते हैं और इसे अलट पलट करके हम इसे फ्राई करेंगे। थोड़ा तेल में डालने के बाद थोड़ा नरम हो जाता है, जब थोड़ा पक जाएगा तो एक कुरकुरा हो जाएगा। और मीडियम आंच पर पकाएँगे तो ही कुरकुरा होगा, अगर हाई फ्लेम पर आप इसे पकाएँगे तो खाली गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और कुरकुरा नहीं बनेगा। इसलिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करें तो अच्छे से कुरकुरा होगा। आप इसे कांच के बरनी में भी भर के रख सकते हो। बच्चों को जब को जब भी खाने का मन हो तो आप इसे दे सकते हो। तो तैयार हो चुका है, अब इसे हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो सभी को निकाल लेते हैं और बाकी का जो बचा है उसे भी हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एकदम हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक से कमेंट करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि हमें भी ये रेसिपी बहुत पसंद आई थी, इसलिए हमने आप तक शेयर किया है। तो उम्मीद करती हूँ आप भी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं, आप भी खाएं, आपके घर में भी खिलाएं, बच्चों को भी बनाकर खिलाएं, बहुत लाजवाब है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। एकदम टेस्टी है और चटपटा भी है। अगर आपको स्पाइसी बनाना चाहते हो तो स्पाइसी भी बना सकते हो। तो फटाफट से इसे हम सर्व कर लेते हैं। इतना लाजवाब रेसिपी के लिए आप एक लाइक तो बनता है, आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इतना कुरकुरा बना है, अभी मेरा थोड़ा गर्म है तो आप देख सकते हो इतना अच्छे से टूट गया है। थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो और भी कुरकुरा हो जाएगा, थोड़ा गर्म रहता है तो कम कुरकुरा रहता है, ये तो आपको पता ही होगा। इतना अच्छे से टूट रहा है, अभी पूरा ठंडा हो जाएगा तो पूरा कुरकुरा बन जाएगा।